हमें अपने घर परिवार में अगर दूध का उपयोग लेना है तो हम सबसे पहले एक अच्छी देसी भारतीय नस्ल की गौ माता का सिलेक्शन करते हैं और उसके बाद उस गौ माता के अंदर ब्रीड करेक्टरों का सिलेक्शन करते हैं, यानी कितने ब्रीड करेक्टर इस गाय के अंदर अपनी नस्ल के शुद्धता के साथ में मौजूद है, फिर हम वो गाय खरीदने की इच्छा रखते हैं। तो वैसे ही एक टॉप क्लास के ब्रीड करेक्टरों की 100% शुद्ध भारतीय गिर नस्ल की गोमाता आपको सेल के लिए अवेलेबल करवाई जा रही है। तो वीडियो के अंदर आपको इस गोमाता की पूरी डिटेल बताई जाएगी, साथ में ओनर के कॉन्टैक्ट नंबर मिलेंगे ताकि आप खुद संपर्क कर सकें। अब ये जो सामने स्क्रीन पर आप एक टॉप क्लास की बॉडी स्ट्रक्चर के अंदर हैवी बॉडी स्ट्रक्चर की शुद्ध गिर नस्ल की गोमाता देख पा रहे हैं, ये अमरेली गुजरात की है। तो ब्रीड करेक्टर आप देख सकते हैं, फुल बेक में उल्टे तवे की माफिक ऊपर उठा हुआ और मटके की तरह चौड़ाई वाला सर है और नीचे की तरफ लटकते हुए लंबे चौड़े कट वाले घुमावदार कान, कानों से सटे हुए नीचे से ऊपर उठते हुए गिर की शुद्धता लिए हुए सींग, सुंदर नथुनों की बनावट, बिल्कुल बारीक छोटी आंख और हैवी झूलती हुई झालरनुमा गल कंबल है जो नाभि के माध्यम से अडर को कनेक्ट कर रही है। सामने के पैरों पर सटीक खड़ा बड़े साइज का बिग हम्प है, मजबूत और खड़े पीठ पुट्ठे की बनावट, एक सुंदर सी टेल की बनावट और शानदार अडर को ग्रोथ कर रही है, क्योंकि गौ माता के बच्चा देने में लगभग 20 दिन का टाइम बाकी है, तब तक एक अच्छे अडर को डेवलप कर जाएगी। हैवी मिल्क कैपेसिटी की बताई गई है, पर डे की लगभग 16 से 17 लीटर मिल्क क्षमता इस गौ माता की नॉर्मल डाइट पर रहने वाली है और अच्छी खिलाई पिलाई हो तो 18 से 20 लीटर के बीच ये पर डे का मिल्क निकाल सकती है, जैसा कि ओनर ने बताया वो मैंने आपको बताई। तो आज की ये गौ माता पिंटू जी ने सेल के लिए उपलब्ध करवाई। पिंटू जी का फार्म जिला अमरेली राज्य गुजरात के अंदर स्थित है। तो शुद्ध गिर के जंगलों की शुद्ध भारतीय ब्रीड करेक्टरों वाली गिर की गोमाता आपको सेल के लिए उपलब्ध करवाई जा रही है और हैवी मिल्क कैपेसिटी की होने की जो निशानी है, बड़ी बड़ी मिल्क वेनें उभरी हुई आपको दिख रही है। अच्छे स्पेस वाले मुठिया थनों की बनावट है। थन अभी और भी निखर कर आएंगे, जब अडर बड़ा हो जाएगा तो थनों में सुधार आपको दिखेगा। बहुत ही सुंदर क्वालिटी के थन, मजबूत पैरों की बनावट, ओवरऑल देखा जाए तो फिट बॉडी स्ट्रक्चर, बिल्कुल ठंडे और शांत स्वभाव की गोमाता है।
बात अगर इसके प्राइस की की जाए तो ओनर ने बताया कि ऐसी गायों की प्राइस हमें सीधे फ़ोन पर करनी होती है। तो इच्छुक बायर से मेरी रिक्वेस्ट कि वो फार्म पर विजिट करें, देखें, परखें, जांचें और फिर पशु को खरीदें। अगर आप गौ माता खरीदेंगे तो आपको ट्रांसपोर्ट फैसिलिटी अवेलेबल करवा दी जाएगी। किसी कारणवश अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें और आप भी अपने पशुओं के विज्ञापन हमारे चैनल पर डलवा सकते हैं। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक, शेयर, सब्सक्राइब, सपोर्ट करें। अंत तक वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।